आज हम डिस्कस करेंगे balance of payment, ठीक है। सबसे पहले यहां पर इस चैप्टर को समझते हैं, ये क्या है, बैलेंस है। और किस चीज का बैलेंस है ये, पेमेंट का। इसका मतलब ये होता है कि जब भी रेसिडेंट ऑफ कंट्री, एक second, resident, resident of a country और नॉन रेसिडेंट, या आप कह सकते हैं rest of world, resident of a country और नॉन रेसिडेंट के बीच जो भी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस होता है, इन दोनों के बीच जो भी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस होगा, इंटरनेशनल इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस, जैसे कि for example export, import, borrowings, investment etcetera whatever जो भी होता है, तो क्या होगा कि पैसा फॉरेन करेंसी आएगा और फॉरेन करेंसी जाएगा। जब हम दूसरे कंट्री से कोई चीज परचेज करते हैं तो हम पेमेंट करेंगे उसको, और दूसरे कंट्री से कोई चीज हम दूसरे कंट्री को कोई चीज सेल करेंगे तो उससे रिसीव होगा। इधर ध्यान दीजिए सब, उससे क्या होगा, रिसीव होगा। तो हम ये देखते हैं कि हमारे पास इनफ्लो कितना हुआ है ऑफ फॉरेन करेंसी का, ठीक है, फॉरेन करेंसी का, और आउटफ्लो कितना हुआ है, आउटफ्लो ऑफ फॉरेन करेंसी ये कितना आया, कितना हमारे पास फॉरेन करेंसी आया है और कितना हमसे फॉरेन करेंसी गया है। तो न-, उसी के नेट वैल्यू को हम क्या कहते हैं, balance of payment. एक्चुअली हम ये देखते हैं कि हमारा कितना ट्रेड हुआ है फॉरेन सेक्टर से, नेट नेट कितना, नेट इनफ्लो कितना है या नेट आउटफ्लो कितना है। दैट नेट इनफ्लो और outflow is called balance of payment. और अगर हम balance of payment को डिफाइन करें तो we can say that balance of payment of payment refers to systematic record of international, international economic transactions between resident of a country and non-resident during the year. Balance of payment क्या है? Balance of payment refers to a systematic record. क्या लिखा है यहां पर? सिस्टमैटिक रिकॉर्ड ऑफ किसका? इंटरनेशनल इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस। जो भी इंटरनेशनल मतलब हो गया एक कंट्री से दूसरे कंट्री में, और किस चीज किसके बीच में? रेसिडेंट एंड नॉन रेसिडेंट, मतलब एक कंट्री से दूसरे कंट्री में, during the year. This is called balance of payment. So we can define balance of payment. BOP refers to a systematic record of international economic transactions between residents of a country and non-resident. एक देश के जो लोग हैं, बाकी शेष विश्व के जो लोग हैं, उनके बीच में जो भी हम परचेज, सेल, ट्रांसफर्स, इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसी के स्टेटमेंट को क्या कहते हैं? BOP कहते हैं। क्लियर है? अब यहां पर देखिए एक वर्ड यूज किया है हमने, during the year. During the year मतलब एक वर्ष के दौरान, कोई पर्टिकुलर डेट नहीं बोला मैंने। और जब कोई भी वेरिएबल, कोई भी चीज एक पर्टिकुलर डेट को मेजर नहीं करते हैं, during the months, during the year, during the week measure करते हैं, तो उसे फ्लो कॉन्सेप्ट कहा जाता है। कौन सा कॉन्सेप्ट कहा जाता है? फ्लो कॉन्सेप्ट कहा जाता है। So we can say that, we can say that BOP, BOP is a flow concept. कौन सा कॉन्सेप्ट है ये? फ्लो कॉन्सेप्ट है, क्योंकि इसको पर्टिकुलर डेट को मेजर नहीं करते, ये ड्यूरिंग द ईयर मेजर करते हैं कि ड्यूरिंग द ईयर कितना नेट नेट ट्रांजेक्शन्स हुआ है। समझ में आ रही बात? That is why it is called. मैंने चैप्टर नंबर वन पढ़ाया था सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, वहां पर स्टॉक और फ्लो पढ़ाया था आप लोगों को। तो स्टॉक वो होता है जिसको हम पर्टिकुलर डेट को मेजर करते हैं। अ-, अगर कोई भी variable during the months, during the year measure करेंगे तो उसे हम कहते हैं फ्लो कॉन्सेप्ट। क्लियर है? जब हम रिकॉर्ड करेंगे, देखिए यहां पर क्या वर्ड यूज किया है हमने, यहां पर बोला है it is a systematic record. ध्यान से समझ लो, it is a systematic record. जब किसी भी चीजों को हम रिकॉर्ड करते हैं और you know यहां पर एक ट्रांजेक्शन हो रहा है, इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन हो रहा है, तो रिकॉर्ड एक अकाउंटिंग सेंस में करते हैं। किस सेंस में करते हैं? अकाउंटिंग सेंस में। और जब अकाउंटिंग सेंस में रिकॉर्ड करते हैं तो उसके accounts बनेंगे।
और जब अकाउंट बनेंगे तो उसके साइड होंगे, डेबिट साइड होंगे, क्रेडिट साइड होंगे। समझ में आ रही बात? तो हमें यह देखना है कि balance of payment में कौन-कौन से अकाउंट इन्वॉल्व होता है और किस अकाउंट में कौन से ट्रांजैक्शंस को हम रिकॉर्ड करते हैं। समझ में आ रही बात? तो we can say that balance of payment components, components of balance of payment, balance of payment, right? तो there are two components of balance of payment. First is current account, current account, and the other one capital account. ठीक है, चालू खाता और पूंजी खाता। अरे बात समझ में? Balance of payment के कितने कंपोनेंट है? दो component, current account and capital account. Current account को चालू खाता बोला जाता है और capital account को पूंजी खाता बोला जाता है। अब current account में कौन-कौन से आइटम्स होते हैं? Current account transactions, current account records all those transactions which relates from export and import of goods, right? Which relates from export and import. Second है export and import of services, और थर्ड है यूनिलेटरल ट्रांसफर्स। ठीक है, यूनिलेटरल ट्रांसफर कहते हैं वन साइडेड ट्रांसफर को। ठीक है, किसे कहते हैं? One sided transfer. तो current account includes export and import of goods. Goods को आप विजिबल आइटम्स भी बोल सकते हैं। Visible items we can see, we can touch, right? Export and import of services, invisible item, we can not see, we can not touch, we can only feel, right? And unilateral transfer, ये आता है current account में। समझ में आ रही बात? और capital account records all those international economic transactions between residents and non-resident which cause change in assets and liabilities of a country or a nation.
ऐसा ट्रांजैक्शन जो किसी देश या सरकार के संपत्ति को, एसेट्स को या उसके लायबिलिटीज को चेंज करता है, अफेक्ट करता है, तो वो किसमें आएगा? capital account में। जैसे कि फॉर एग्जांपल capital account में देखिए क्या क्या आता है। फॉर एग्जांपल यहां पर आ, जैसे कि foreign investment, foreign investment, right, ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट फ्रॉम अब्रॉड बोल सकते हो या फॉरेन इन्वेस्टमेंट टू अब्रॉड बोल सकते हो। अरे बात समझ में, कोई अगर हमारे देश में इन्वेस्ट करता है तो हमारे देश में प्लांट कोई सेटअप करेगा तो एसेट्स क्या होगा? इंक्रीज होगा। तो ये एसेट को अफेक्ट कर रहा है, तो ये कौन सा अकाउंट होगा? capital account में आएगा। फॉरेन इन्वेस्टमेंट को हम टू पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक आपका होता है F I I, foreign institutional investment, it is also known as portfolio investment, portfolio investment. समझ में आ रही बात? और दूसरा होता है एफ डी आई, ठीक है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट को हम टू पार्ट में डिवाइड करते हैं, एफ आई आई और एफ डी आई, ठीक है। अगर वो फॉर एग्जांपल सिक्योरिटीज के फॉर्म में, शेयर्स के फॉर्म में अगर इन्वेस्ट कर रहा है या बैंकिंग के फॉर्म में इन्वेस्ट कर रहा है, that that is called F I I. और अगर वो प्लांट सेटअप कर रहा है तो उसे कहते हैं एफ डी आई, ठीक है। जैसे कि फॉरेन, मान लीजिए सोनी कंपनी, सैमसंग कंपनी ने एक यहां पर प्लांट सेटअप कर दिया तो वो है एफ डी आई। समझ में आ रही बात? या कोई बैंकिंग कंपनीज ने अगर यहां पर सपोज यहां पर इन्वेस्ट करता है तो वो क्या है? एफ आई आई है। स्टार्ट क्लियर? तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो ये कंट्री के एसेट को <coughs> अफेक्ट कर रहा है, तो इसीलिए किसमें आएगा? capital account में। बोरोइंग्स, ठीक है, अगर आप किसी कंट्री से बोरो करते हो तो आपकी कंट्री की लायबिलिटीज क्या हो रही है? इंक्रीज हो रही है, लायबिलिटीज को अफेक्ट कर रहा है, किसमें आएगा? capital account में। Lending to abroad, lending to abroad, अगर आप किसी कंट्री को उधार देते हैं तो आपका एसेट इंक्रीज हो रहा है, तो ये भी कंट्री के एसेट को अफेक्ट कर रहा है, तो ये किसमें आएगा? capital account में आएगा। NRI deposits, NRI deposits, अगर एनआरआई क्या है? Non resident of India. Non resident of India का मतलब बाहर के लोग जो हमारे कंट्री के रेसिडेंट नहीं है, अगर वो हमारे कंट्री में पैसे जमा करते हैं तो वो हमारे लिए लायबिलिटी है, क्योंकि कभी भी विड्रॉल कर सकते हैं, तो वो क्या है, लायबिलिटीज को अफेक्ट कर रहा है, तो ये किस में आएगा? capital account में आएगा, एटसेट्रा।
समझ में आ रही बात? तो जो रेगुलर नेचर का होता है ना, ये current account export import regular nature के आइटम्स है। ए, आ, क्या कह रहा है आपका यूनिलेटरल ट्रांसफर, ट्रांसफर ये सब रेगुलर नेचर के आइटम्स है, ये आएगा आपका current account में। बट ये रेगुलर नेचर का नहीं है, डेली एफडीआई नहीं होता है, तो ये किस में आएगा? capital account में। समझ आ रहा है? <coughs> तो हम डिफाइन कर सकते हैं current account, जिसे हम चालू खाता बोलते हैं, current account records all those international economic transactions, economic transactions which relates to export and import of goods and services, goods and services and unilateral, unilateral transfers. ठीक है, कई बार यूनिलेटरल ट्रांसफर को हम क्या करते हैं, इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि ये इतना ज्यादा इफेक्ट नहीं करता है। तो current account में क्या आता है? वस्तु एवं सेवा का निर्यात एवं आयात तथा एक पक्षीय हस्तांतरण। यूनिलेटरल ट्रांसफर इज कॉल्ड एक पक्षीय वन साइडेड ट्रांसफर। जैसे कि आपका कोई रिलेटिव अब्रॉड में रह रहा है, आपने पैसे भेज दिया, this is one sided transfer. ठीक है, या फिर अभी, अ, जो है आपका इजराइल और किसमें हमास के बीच में वॉर हो रहा है, सपोज इंडिया ने 200 करोड़ का डोनेशन कर दिया इजराइल को, तो ये क्या है? वन साइडेड ट्रांसफर है। ये किस में आएगा? current account में आएगा। समझ में आ रही बात? ठीक है, लेकिन कौन सा? इंटरनेशनल, विद इन अ कंट्री नहीं, या फॉरेन में आपके रिलेटिव रह रहे हैं, आपको यहां पर पैसा भेज दिया, तो किस में आएगा? यूनिलेटरल ट्रांसफर में आएगा। तो current account में ये तीन चीजें आता है।
समझ आ रहा है सबको? ठीक है, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, गुड्स को हम विजिबल आइटम्स कहते हैं, ठीक है, और सर्विस को क्या कहते हैं? इनविजिबल आइटम्स। अब एक चीज ध्यान से समझिए, ये तो हमें समझ में आ गया कि डेबिट में क्या आएगा और क्रेडिट में क्या आएगा। एक साथ साथ मैं पहले capital account को भी डिफाइन करता हूं, बी कैप, या पहले current account के बारे में डिटेल से बता देता हूं। देखिए अब सॉरी, एक चीज हमें समझ में आ गया कि current account में क्या आएगा, capital account में क्या आएगा। Current account में ये सारी चीजें, अब बाकी capital account में। अब अगर फॉरेन करेंसी का इनफ्लो हो रहा है, क्या हो रहा है? इनफ्लो। अब एक बात बताइए, अगर आपने गुड्स का एक्सपोर्ट किया है, गुड्स का क्या किया है? एक्सपोर्ट किया है, export of goods and services, goods and services, तो पैसा आएगा। या unilateral, unilateral transfers, transfers from abroad, विदेश से पैसा आपके रिलेटिव ने आपको पैसा भेजा तो पैसा आया। ये दोनों किसको शो कर रहा है? इनफ्लो को। किसको शो कर रहा है? तो इनफ्लो को हम कहां शो करते हैं? इनफ्लो को शो करते हैं क्रेडिट में। कहां शो करते हैं? क्रेडिट में। समझ में आ रही बात? इनफ्लो को किस साइड में शो करेंगे? क्रेडिट में। और अगर आउटफ्लो हुआ है, क्या हुआ है? आउटफ्लो। आउटफ्लो का मतलब होता है फॉरेन करेंसी का पेमेंट करना। किस कंडीशन में आउटफ्लो होगा? आउटफ्लो आपका होगा किस कंडीशन में? इंपोर्ट करने के कंडीशन में। Import of goods and transaction, goods and services, goods and services, और you can say unilateral, unilateral transfer, transfer to abroad. अगर आप फॉरेनर, फॉरेन में रिलेटिव रह रहे हैं, उनको पैसा भेज रहे हैं या फॉरेन से गुड्स परचेज कर रहे हैं, तो आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो फॉरेन करेंसी का पेमेंट आउटफ्लो को इंडिकेट कर रहा है, पैसा जा रहा है। और जब पैसा जाता है तो वो आपका कौन से साइड में आएगा? डेबिट साइड में आएगा। क्लियर है? किसी भी सोर्स से पैसा आया क्रेडिट, गया डेबिट। आ रही बात समझ में? अब यहां पर क्या है, ये कौन सा अकाउंट को फॉलो कर रहा है पता है? नॉमिनल अकाउंट को। Debit all expenses and credit all income. ये इनकम को शो कर रहा है एंड ये एक्सपेंस को शो। अकाउंटिंग सेंस में हम बोल सकते हैं it is a nominal account. समझ में आ रही बात? तो अगर पैसा आया तो क्रेडिट, गया तो डेबिट। अगर हम मान लीजिए एक मशीन हमने चाइना से मोबाइल फोन इंपोर्ट किया, बताइए डेबिट में आएगा या क्रेडिट में आएगा?
चाइना से इम्पोर्ट किया इम्पोर्ट किया तो पैसा जाएगा।
इंपोर्ट किया मोबाइल फोन डेबिट में, क्योंकि आउटफ्लो हो रहा है, पैसा जा रहा है। समझ आ रहा है? मैंने दुबई में एक फ्लैट खरीद रखा था, अब उस फ्लैट को मैंने किराए पे दे दिया, उस फ्लैट से मुझे एवरी मंथ किराया आ रहा है, किसमें आएगा? क्रेडिट में आएगा। समझ में आया कि नहीं आया? तो क्या है, अब ध्यान से सुनिए, अगर ये ये आइटम्स, ये जो गुड्स एंड सर्विस है और यूनिलेटरल ट्रांसफर है, ये current account में ही आता है ना, current account में ही आता है ना। अगर मान लीजिए कि आउटफ्लो ज्यादा है, आउटफ्लो क्या है, ज्यादा है और इनफ्लो कम है, तो लॉस होगा या फायदा होगा? आउटफ्लो ज्यादा है और इनफ्लो कम है तो लॉस होगा, क्योंकि हमारे हाथ से ज्यादा से ज्यादा फॉरेन करेंसी जा रहा है। समझ में आ रही बात? और अगर आउटफ्लो कम है और इनफ्लो ज्यादा है तो क्या होगा? प्रॉफिट होगा, क्योंकि हमारे पास फॉरेन करेंसी बच रहा है, सेव हो रहा है, तो इसको सरप्लस बोला जाता है। क्या बोला जाता है? सरप्लस। ठीक है, प्रॉफिट नहीं बोलते, बस जनरली समझाने के लिए बोला, it is called surplus, right? And when when both inflow and outflow are equal, तो that will be called equilibrium. तो जब हम current account का देखते हैं ना, जब हम खाता बनाते हैं, लिखते, एक दुकानदार लिखता है कि भाई कितने का मैंने सामान बेचा, कितने का खरीदा, फिर शाम को जब वो घर जाएगा तो देखे भैया इतना खरीदा इतना बेचा, तो मेरा कितना फायदा नुकसान हुआ है। अरे बात समझ में? तो उसी तरह current account में, तो अगर हम current account का बैलेंस निकाले, बैलेंस का मतलब ये देखेंगे कि कितना पैसा आया और कितना पैसा गया। बैलेंस ऑफ current account, इधर ध्यान दो, balance of current account, तो ये बैलेंस जो है हमें थ्री टाइप से देखने को मिलेगा। कितने टाइप का देखने को मिलेगा? थ्री टाइप का। एक मिलेगा हमें देखने को first current account surplus. Current account surplus, surplus का मतलब ये है बच्चा कि हमारे पास इनफ्लो ज्यादा हुआ है फॉरेन करेंसी का और आउटफ्लो क्या हुआ है, कम हुआ है। दूसरा देखने को मिल सकता है current account deficit. Current account डेफिसिट। देखो ये लॉस नहीं होता है, हम लॉस नहीं बोलते हैं इसको, समझ में आ रही बात? ये लॉस नहीं, आपने कोई चीज खरीदा, पेमेंट किया, इसमें लॉस नहीं है, बट ये है कि आपको फॉरेन करेंसी की कमी पड़ गई, उसी कमी को डेफिसिट बोला जाता है। Deficit is not a loss, right, ठीक है। एंड थर्ड है आपका, अगर दोनों ही इक्वल होगा तो इसे कहते हैं current account इक्विलिब्रियम। क्या कहेंगे? Current account equilibrium, और कहेंगे बैलेंस्ड, बैलेंस्ड current account, ठीक है। तो ये तीन सिचुएशन हमें देखने को मिलते हैं। इतना कर लीजिए, बाकी अगली कक्षा में पढ़ाऊंगा।